यह मैं कश्मीर से जा रहा था कन्या कुमारी अभी मैंने पंजाब क्रॉस कर रहा हूं तो रास्ते में मैंने गुड़ बनते हुए देखा तो यह भाई सब ने मुझे यहां पर में आया इन्होंने रोका इन्होंने मुझे गुड़ दिया है खाने को और यह गरम है ना भी डिती है इसे बनता को एसने से फ़ले जरने कर रसम कलता है कि यहां से पहले करने का रस निकलता है कि यहां से ऐसे इसमें से रस निकल रहा है और यह रस ऐसे निकलते हुए है कि यह पाइप से जा रहा है मतलब इन्होंने वहां से गन्ना डाला गन्ने से रस निकला यहां से यह पाइप के थूप आगे जा रहा है यह जो कच्रा निकल रहा है यह कच्रा इस गाड़ी में खटा करके यह आगे दूर डालाएंगे अच्छा इसमें इन्होंने मुझे यह कटोरी दियेगी आप रस की लो तो मैंने कटोरी से यहां से रस लिया है इस रस की हम अब देखो पर मैं टेस्ट करके देखता हूं इस बिल्कुल गन्ने का रसी है पर थोड़ा ज्यादा मिल्था है और थोड़ा सा जीट तेस्ट है और उसके बाद यह वहां जा रहा है पाइप से यह नीची आग जल रही है कि सारा इसी में जला रहे हैं यह जलाने के बाद इसी से ही वह भट्टी पकर रही है कि मैं पी लेता हूं शुगर लेवल मेंटेंड रहेगा कि अच्छा यह जो इसका भूसा है इसी को इसमें जला देते हो हुआ है कि यह इसमें आ रहा है पाइप से यह इसमें क्या है अब यह जानने के बाद है फिर इसको इसमें डालते हैं पहले रहा है इसमें आया फिर इससे इसमें जाएगा तो इसमें अब पाइनली उसमें जा करके गुड़ बनाएंगे तो ऐसे गुड़ बनता है तो पूरा एक मशीन लगीं यह समझें और खांड कैसे बनती खांड और इसी राप बनती राप इसे खांड बनती यह गुड़ गुड़ के बाद में सबसे फिर क्या बनता है खांड फिर आखरी में चीनी बनेगी अच्छा वो चीनी की फिल्म मिले और बूरा बूरा किसको बोलते बूरा बनती है प्रेजल बाई करनाता इसको अच्छे जाई बनाने वागा को सामने चीनी मिले इसके बाद इसमें आया । फिर यहां से इसमें जाता है और इसके बाद उसमें पकके गुड़ बन जाता है यह इन्होंने बताए कि यह जो जिसे मैं गुड़ समझ रहा था यह गुड़ नहीं है यह शक्कर है तो गुड़ वो बन रहा है और अभी यह कह रहे हैं कि यहां बैड़ जाओ जाना नहीं भी आपको गरम-गुड़ देंगे वो खाके लेके जाना मतलब ऐसे हक से इन्होंने बोला कि नहीं आपको जाना नहीं है और यह शक्कर है वो गुड़ है शक्कर और गुड़ में फरक क्या है एक ही बात है यह थोड़ी पतली होती है क्या मिलाना पड़ता है इसमें सोडा मिलाना पड़ता है और वो प्योर होता है पेट जाना, बेट जाना, रेस्ट कर दशाओं, 20 मिनिटे रेस्ट घप जाना, धन्यवाद, बेटो गरा राम भी बेटो ने, इन्हों ने इतने हफ्द से बोला कि आप बैड़ गयों, 20 मिनिटे रेस्ट करके जाना, और एकदम जैसे, होता है ना कि नई हक से खाके गुड रेस्ट करके फिर जाना देखो गडम गडम गुड निकल रहा है और उसके पीरे बनाई जा रहे हैं कर दो कर में करें सोडा मिलता है शक्कर वाली सोडा आती है और गुड थोड़ा प्योगर होता है अब यह गाड़ी भर जाएगी तो उसको दूसरी जगा जाके पलट देंगे पिर उसी को यह भक्ती में जला रहे हैं उसमें कुछ और मिला के इन्होंने यह थैली में इतना सारा गुड भर दिया मैंने कई इतना वजन है मैं नहीं लेके जा रहा है कह रहे नहीं रास्ते में खाने घुड लेकर जाओ और यह गुड मैं खा रहा हूं और गर गम ह опис और में और में बीठा जेनरली बहुत कम खाता हूं पर यह पता नहीं एक्साइटमेंट में या सुस्षा के चक्क्र में खा रह羅 हूं हूं कर यह शक्टर है और यह गुडello है करेक ने में सबस्क्राइब झाल झाल झाल